Hello everyone, welcome to Origin. आज के इस क्लास में हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारे class 12th English के सप्लीमेंट्री रीडर का रीडर का चैप्टर 5, जिसका नाम है on the face of it. तो सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि आज के इस सेशन में हम क्या-क्या देखने वाले हैं। आज के इस सेशन में हम देखने वाले हैं on the face of it by Susan Hill. इसके ऑथर का नाम है सुसैन हिल। एंड आज के इस सेशन का ओवरव्यू है, फिर से हम सेम एक स्केच देखेंगे, then story summary, then NCERT question, PYQs and long answer questions के कुछ मिक्स्ड क्वेश्चंस हम प्रैक्टिस करेंगे एंड ये हमारा चैप्टर जो है बहुत ही अच्छे तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। तो एक बार हम इस चैप्टर का स्केच देख लेते हैं कि हमें यहाँ किन किन चीजों से डील करना है। तो हमारे इस स्टोरी के जो मेन कैरेक्टर्स हैं वो कौन कौन है, वो है मिस्टर लैम्ब एंड डेरी। ये दो हमारी इस स्टोरी के मेन कैरेक्टर्स हैं एंड ये स्टोरी काफी इमोशनल स्टोरी है, बहुत ही ब्यूटीफुल सी स्टोरी ये लिखी गई है एंड काफी इमोशनली टच करने वाली ये स्टोरी है। आगे चल के आपको पता चलेगा। अभी हम ये देख लेते हैं कि स्टोरी है किस चीज से रिलेटेड। ये स्टोरी है एक ओल्ड मैन और एक स्मॉल बॉय से रिलेटेड जो कि एक गार्डन में मिलते हैं। अब जो मिस्टर लैम्ब जो है वो डेरी को होप देते हैं, जिंदगी जीने का तरीका वहां पे उसे बताते हैं। ये चीज हम इस स्टोरी में जानने वाले हैं। तो बेसिक तो मैंने आपको यहाँ पे ओवरव्यू दे दिया कि क्या क्या हम इस स्टोरी में देखने वाले हैं, बट अब हम इस स्टोरी की समरी स्टार्ट करेंगे। तो आपका सारा ध्यान इस वीडियो पे होना चाहिए, सब चीज आप छोड़ दीजिए, अब आपका सारा फोकस इस वीडियो में होना चाहिए क्योंकि हम स्टार्ट करने वाले हैं इस स्टोरी की summary. On the face of it by Susan Hill. ये बेसिकली एक प्ले है। तो प्ले इस तरीके से स्टार्ट होता है कि जो डेरी है वो गार्डन की वॉल से जंप करके गार्डन के अंदर कूद के उस गार्डन के अंदर एंटर करता है। उसे ऐसा लगता है कि उस गार्डन के अंदर कोई नहीं है, उस घर के अंदर कोई नहीं है, बट वो शॉक हो जाता है जब वो मिस्टर लैम्ब का मिस्टर लैम्ब की आवाज को सुनता है एंड वो उसे कहता है कि आ, मैं यहाँ कूदने के इरादे से नहीं आया था, मुझे ऐसा लगा था कि इस घर में कोई नहीं है। तो इस पर मिस्टर लैम्ब मजाक में कहते हैं कि तुम्हारा कहना सही था, तुम डरो मत, इस घर में सच में कोई नहीं है क्योंकि मैं अब बाहर आ चुका हूं। इस तरीके से वो मजाक करते हैं। तो और फिर वो उसे कहते हैं कि तुम डरो मत, मेरा जो दरवाजा है वो हर किसी के लिए खुला रहता है, हर किसी के लिए ओपन रहता है, कोई भी यहाँ कभी भी आ जा सकता है। तो इस पर जो डेरी है वो रिप्लाई करता है कि मैं लोगों से नहीं डरता, लोग मुझसे डरते हैं, वो मुझसे दूर भागना चाहते हैं, वो मुझे देख के डरने लग जाते हैं, लोग मुझसे अफ्रेड हैं क्योंकि उसके चेहरे का एक साइड जो है वो जल गया था, उसके चेहरे का एक साइड जला हुआ है एसिड की वजह से। अब इस पर जो मिस्टर लैम्ब है वो कहते हैं कि लोग तुमसे डरते नहीं, एंड वो उसे इस तरीके से सांत्वना देते हैं। बट और वो इस टॉपिक को डाइवर्ट कर देते हैं एंड वो इसे बताने लगते हैं कि मैं इन एप्पल्स को उठा के, जो एप्पल पेड़ वहां पे लगा था, इन एप्पल्स का मैं जेली बनाऊंगा। बट ये जो चीज है वो सिचुएशन को और खराब कर देती है। क्यों खराब कर देती है? क्योंकि अब डेरी को ऐसा लगता है कि जो मिस्टर लैम्ब है वो भी इसके बारे में बात नहीं करना चाहते, वो भी अब डेरी से डरने लगे हैं, उसके चेहरे से डरने लगे हैं। इस पर मिस्टर लैम्ब कहते हैं कि ठीक है चलो तुम बताओ। तो डेरी अब कहता है कि नहीं, आप मेरे कहने पे कर रहे हैं, आप मुझे सिंपैथी दे रहे हैं। फिर डेरी, तो जो मिस्टर लैम्ब है उन्हें ये लगता है कि डेरी का जो चेहरा है वो किसी फायर की वजह से जला था, बट डेरी उसे उन्हें एक्सप्लेन करता है कि एसिड मेरे चेहरे पे गिरा था एंड एसिड जो है वो मेरे चेहरे को खा गया। तो इस पर मिस्टर लैम्ब कुछ कहते नहीं। तो ये देख के डेरी कहता है कि क्या आपको इस मेरी बातों पर इंटरेस्ट नहीं आ रहा? तो वो ये कहते हैं कि दुनिया में कोई भी चीज़ आज तक ऐसी नहीं बनी जिस पर मुझे इंटरेस्ट ना आए। तो अब डेरी उन्हें आगे की चीजें बताने लगता है। इस पर मिस्टर लैम्ब उसे बताते हैं अपनी इनकैपेबिलिटी के बारे में। मिस्टर लैम्ब का एक पैर नहीं था, मिस्टर लैम्ब का एक पैर टीन का था क्योंकि लड़ाई के वक्त उनके पैर में गोली लगी थी एंड उनके पैर को काटना पड़ा था। एंड वो अब उसे डेरी को अपना इंसिडेंट बताते हैं कि जब वो बाहर निकलते हैं तो लोग उन्हें लैमी लैम्ब के नाम से चिढ़ाते हैं, बट ये चीज उन्हें बॉदर बिल्कुल भी नहीं करती क्योंकि उनको उनका कहना यह है कि ये नाम उन्हें काफी सूट करता है। इस पर डेरी उन्हें जवाब देता है कि आप तो अपने टीन के पैर को ट्राउजर से ढक लोगे, बट मैं अपने चेहरे को नहीं ढक सकता। एंड वो क्या कहते हैं, आ, कहता है कि आ, आपका प्रॉब्लम छोटा है, मैं जो हूँ अपने चेहरे को नहीं ढक सकता। तो इस पर मिस्टर लैम्ब उसे जवाब देते हैं कि दुनिया में और भी कई चीजें हैं जिस पे फोकस किया जा सकता है, जरूरी नहीं कि तुम सिर्फ अपने चेहरे पे फोकस करो, उन लोगों को भी देखो, उन चीजों को भी देखो जो और सुंदर हैं। तो इस पर डेरी ये कहता है कि ये तो वही बात हो गई कि आप अपने से कमजोर लोगों को देखो अगर आप ताकतवर नहीं हो, बट फिर वो ये कहता है कि इससे मेरा मेरा चेहरा जो है वो चेंज नहीं हो पाएगा। और फिर जो डेरी है वो मिस्टर लैम्ब को अपना एक इंसिडेंट सुनाता है। क्या इंसिडेंट सुनाता है? बस स्टॉपेज का। तो बस स्टॉपेज में वो जब रहता है तो वो दो औरतों को बात करते हुए देखता है कि देखो इसो, ये तो एक ऐसा चेहरा है जिसे सिर्फ इसकी मम्मी ही प्यार कर सकती है। तो वो ये कहता है कि आ, हर कोई मुझसे डरता है, मेरी मम्मी भी आ, कोई मुझे किस नहीं करना चाहेगा, मेरी मम्मी भी मुझे किस करती है तो चेहरे के दूसरे साइड पे करती है। तो मिस्टर लैम्ब यहाँ पे डेरी को कहते हैं कि तुम हर उस चीज पे यकीन मत करो जिसे तुम सुनते हो। क्लियर? हर उस चीज को तुम यकीन मत करो जिसे तुम सुनते हो, बाकी चीजों से भी तुम ध्यान हटा दो। तो इस पर डेरी कहता है कि तुम बहुत अजीब आदमी हो। और फिर वो उन्हें यह बताता है कि मैं इस गार्डन में आया था क्योंकि मुझे इस गार्डन में आना पसंद है, बट मुझे ऐसा नहीं पता था कि आ, मुझे लोगों से मिलना नहीं पसंद, इसलिए मुझे ये लगा था कि यहाँ कोई नहीं है, इसलिए मैं यहाँ पे एंटर किया। तो जब मिस्टर लैम्ब है वो डेरी को एक स्टोरी सुनाते हैं एक ऐसे व्यक्ति की जिसे ये लगता था कि वो बाहर जाते ही मर जाएगा, कि उसे हर चीज से डर लगता था, डेथ का डर लगता था। तो वो क्या करता है, अपने आप को एक रूम में बंद कर लेता है डेथ की डर की वजह से। तो वो जब रूम में बंद होता है तो एक फोटो फ्रेम उसके ऊपर गिर जाता है और वो मर जाता है। तो इस ये स्टोरी सुन के जो डेरी है वो बहुत ही ज्यादा हंसने लगता है, बहुत ही खिलखिला के वो हंस देता है। एंड इसके थ्रू मिस्टर लैम्ब उसे ये बताते हैं कि जिस चीज से तुम डरते हो या जिस चीज से तुम अफ्रेड हो, तुम उसके साथ ज्यादा रहो। अब डेरी को थोड़ा इंटरेस्ट आने लगा था। वो देखता है कि मिस्टर लैम्ब के घर में एक भी पर्दे नहीं है।
वो उनसे पूछता है कि आप अपने घर पे पर्दे क्यों नहीं लगाए हो? तो मिस्टर लैम कहते हैं मुझे सब चीज देखना पसंद है, मुझे कर्टन्स नहीं पसंद, पर्दे नहीं पसंद, क्योंकि ये चीजों को छुपा कर रखते हैं। मुझे उजाला देखना ही पसंद है, मुझे अंधेरा देखना ही पसंद है। तो इस पर डेरी कहता है मुझे भी बारिश की आवाज जो होती है वो सुनना अच्छा लगता है। अब मिस्टर लैम को पता चल गया कि डेरी के अंदर भी एक सेंसिटिवनेस है, बस वो कवर हो चुकी है कि बहुत ही ज्यादा बिटरनेस की वजह से। अब डेरी मिस्टर लैम को बताता है कि मेरे घर वाले भी चिंता करते हैं कि मैं आगे चल के कैसे करूंगा, मैं इस चेहरे को लेके आगे अपना काम कैसे करूंगा, इस दुनिया में सरवाइव कैसे कर पाऊंगा। तो मिस्टर लैम्ब उसे कहते हैं कि तुम ये सब बात को ध्यान मत दो, तुम बाकी लोग से भी और अच्छे हो और तुम बिल्कुल नॉर्मल लोगों की तरह अपना लाइफ सरवाइव कर सकते हो। अब डेरी उसे अपना एक और इंसिडेंट बताता है अपनी लाइफ का, जब एसिड उसके ऊपर गिरा था और उसे हॉस्पिटल से वापस लाया गया था, तब वो लोगों को ये कहते हुए सुना था कि अच्छा तो ये होता कि उसे उन्हीं लोगों के साथ रख दिया जाए जिसके जैसा ये है। तो इस पर मिस्टर लैम्ब उसे बहुत ही अच्छा जवाब देते हैं कि अगर इस तरीके की दुनिया होती तो, तो क्या क्या तुम इमेजिन कर सकते हो कि वो दुनिया कैसे होती। तो मिस डेरी उनसे पूछता है कि आप ये सब सीखते कहाँ से हो? तो मिस्टर लैम्ब कहते हैं देख के, सुन के एंड थिंक करके, सोच के, ये सब करके मैं ये चीजें सीखता हूँ। अब डेरी कहता है कि आ, मिस्टर लैम्ब कहते हैं कि तुम जब चाहो यहाँ आ सकते हो, ये गार्डन तुम्हारा ही है एंड तुम्हें यहाँ आना चाहिए। मैं क्या करूंगा, अब वो बोलते हैं कि मैं जा रहा हूं एप्पल तोड़ने, सेब तोड़ने। तो उनसे पूछता है आप इस पैर के साथ सेब तोड़ने कैसे जाएंगे? तो कहता है इतने साल से मुझे इस हैंडीकैप के साथ रहने की आदत हो चुकी है, मैं सेब जो है वो तोड़ लूंगा। अब डैरी उनका कहता है कि मैं आपका हेल्प कर दूंगा एप्पल तोड़ने में, लेकिन मेरी मम्मी आने से मना करेगी। तो मिस्टर लैम्ब उसे कहते हैं कि तुम्हार तुम्हारी मम्मी तुम्हें मना नहीं करेगी, तुम्हारे अंदर जो डर है वो तुम्हें मना करेगा। तो वो ये कहता है कि नहीं, मैं बाहर निकलूंगा तो मेरे दोस्त मेरे से डर जाएंगे। तो वो ये कहते हैं कि तुम्हारा खराब चेहरा होना एक बहाना है, असली में तुम्हारे अंदर गट्स ही नहीं है कि तुम बाहर आ सको। तो ये डेरी को काफी चैलेंजिंग साउंड किया। तो अब वो उसे उन्हें कहता है कि देख लेना मैं वापस जरूर आऊंगा। अब ये प्ले का सेकंड सीन यहाँ पे चालू होता है और ये सीन है डैरी के घर पे। डैरी अपने घर में अपने मम्मी से जिद करता है कि वो लैमी वो लैम मिस्टर लैम के पास जाएगा एंड उसकी मम्मी जो है वो मना करती रहती कि नहीं तुम नहीं जाओगे। वो रेजिस्ट करता है कि मैं जाऊंगा ही जाऊंगा और उसकी मम्मी कहती है कि नहीं मिस्टर लैम अच्छे आदमी नहीं है। बट उसे पता था, पहली बार किसी ने डैरी को समझा था अच्छे से एंड वो जिद पे अड़ गया था कि वो वहां जाके ही रहेगा एंड वो अपने घर से भाग जाता है। अपनी मम्मी की बात ना मानते हुए दौड़ते दौड़ते उस गार्डन पे पहुंचता है and mister Lamb mister Lamb चिल्लाते हुए वहां पहुंचता है। बट वो देखता है कि मिस्टर लैम जो है वो नीचे गिरे हुए थे। तो हुआ ये था कि मिस्टर लैम जब सेब तोड़ने चढ़े थे सीढ़ी पे तो क्या है उनका पैर फिसला एंड वो नीचे गिर गए। तो मिस्टर लैम के पास जाता है, उन्हें उठा, उठाने की कोशिश करता है बट वो मूव नहीं करते। मिस्टर लैम का सीढ़ियों से गिर के डेथ हो चुका था। ये देख के जो डेरी है वो बहुत रोता है, बट मिस्टर लैम जो चीज करना चाहते थे वो वो करके जा चुके थे।
उन्होंने डेरी को जिंदगी जीने का तरीका सिखा दिया था। यहाँ पे हमारी जो स्टोरी है on the face of it वो एंड हो जाती है। बहुत ही इमोशनल हार्ट टचिंग स्टोरी थी and exam point of view से ये इंपॉर्टेंट स्टोरी है क्योंकि इससे कई बार क्वेश्चंस आए हैं। अब हम इस स्टोरी के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेते हैं, देन ये जो हमारा चैप्टर है वो बहुत अच्छे तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। तो देखते हैं हमारे क्वेश्चंस। सो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, why does Mister Lamb leave the gate of his house always open? तो मिस्टर लैम्ब अपने घर का गेट हमेशा ओपन क्यों रखते थे? क्योंकि वो चाहते थे सबसे दोस्ती बनाना, वो लोगों से घुलना मिलना उन्हें पसंद था, लोग उनके पास आए एंड लोगों को देखना, एंड वो इसीलिए अपने घर का जो गेट है वो ऑलवेज ओपन रखते थे, किसी के लिए भी क्लोज नहीं था। उन्हें पर्दे नहीं पसंद थे, उन्हें ओपननेस पसंद था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, why does Mister Lamb say to Derry so you are not lost, are you not all together? अब यहाँ पे क्या पता चलता है जब ये चीज देखिए, अच्छा हाँ ये अच्छा होगा कि मैं ये चीज आपको होमवर्क दे दूं, इससे मुझे ये पता चलेगा कि आपने टेक्स्ट बुक अपना रीड किया या नहीं रीड किया। मैं देखिए हर बार आपको ये होमवर्क जरूर देता हूं कि आप अपना टेक्स्ट बुक तुरंत रीड करो इस वीडियो के एंड होते ही, या जब आपको टाइम मिले तब एक ना एक बार आपको करना है। तो ये क्वेश्चन अगर मैं आपको होमवर्क दे दूं तो इससे मुझे तुरंत पता चल जाएगा कि आपने अपना टेक्स्ट बुक रीड किया है या नहीं किया है। तो जिस जगह पे ये लाइन आपको वहां पे मिलेगी वहां पे आपको समझ आ जाएगा कि ये चीज उन्होंने किस लिए कहा है। अब ये चीज मैंने समरी में भी आपको एक्सप्लेन की है, बट ये लाइन मैं वहां पे यूज नहीं किया, इसलिए समरी में आपको पता नहीं चलेगा कि ये लाइन उन्होंने क्यों बोली। जब आप बुक रीड करेंगे आपको क्लियर पता चल जाएगा कि समरी में किस जगह पे मैंने इस चीज को एक्सप्लेन किया है। तो आपको टेक्स्ट बुक रीड करना है, इससे मुझे पता भी चल जाएगा कि आप कितना ध्यान से पढ़ रहे हैं। ओके, सो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, Mister Lamb and Derry were both suffering from similar problems, comment. हाँ, मिस्टर लैम्ब एंड डेरी दोनों सिमिलर सिमिलर प्रॉब्लम से uh, क्या थे, uh, सफर कर रहे थे। क्यों? क्योंकि डेरी का भी आधा चेहरा जला हुआ था एंड मिस्टर लैम्ब का भी एक पैर नहीं था। हर कोई उनसे डरता था एंड लोग उन्हें चिढ़ाते थे। इस तरीके की जो सिमिलर प्रॉब्लम्स है वो दोनों के साथ थी, दोनों अकेले थे बट दोनों को साथी की जरूरत थी। क्लियर? ओके, सो अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, what qualities of Mister Lamb attracted Derry to him? Mister Lamb की किस किन क्वालिटीज ने डेरी को उनके तरफ अट्रैक्ट किया? मिस्टर लैम्ब बहुत अच्छे से डेरी को समझने लगे थे, उनकी बातें डेरी को पसंद आती थी और उसे समझ आती थी। एंड मिस्टर लैम्ब से उन्हें पहली बार ऐसा लगा कि हाँ कोई पर्सन है जो मुझे समझता है, एंड मिस्टर लैम्ब ने उन्हें जीने का नया तरीका सिखाया, इसलिए डेरी जो है वो मिस्टर लैम्ब से काफी अट्रैक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how is the Derry we meet at the beginning different from the Derry at the end? अब जिस डेरी से हम स्टार्टिंग में मिले वो काफी बिटर था। बिटर मींस रूडनेस से बात करता था, उसके अंदर बहुत बिटरनेस थी, रूडनेस थी।
एंड हम यहाँ पे कह सकते हैं कि वो क्या था, अफ्रेड ऑफ मीटिंग पीपल था, और वो घर से बाहर नहीं निकलना चाहता था, लोगों से नहीं मिलना चाहता था। बट एंड पे जो डेरी हमें मिला वो अपने चेहरे की परवाह नहीं करता था, वो अब फ्री भी था, अब वो बिटर भी नहीं था, उसे जिंदगी जीना आ गया था एंड वो अब लोगों से डरता भी नहीं था। तो ये जो दो डिफरेंस हमें पता चले पहले के डेरी में एंड बाद के डेरी में। Okay, so next question is why did Derry insist that he would not, he would go back to Mister Lamb? Derry ने अपने मम्मी के सामने क्यों जिद पकड़ ली मिस्टर लैम के पास जाने के लिए? क्योंकि मिस्टर लैम पहले ऐसे व्यक्ति थे जिन्हों, जिन्होंने डेरी को अच्छे से समझा था, जिनकी बातें डेरी को पसंद आने लगी थी एंड जो डेरी, डेरी को जिनके वजह से लाइफ में पॉजिटिवनेस का एहसास होता था, इसलिए मिस्टर लैम जो थे उनके पास जाने के लिए डेरी ने अपने घर पे जिद पकड़ ली। अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो प्रॉपर आपके लिए होमवर्क के लिए मैं सेलेक्ट करके लाया हूं, क्योंकि इस चैप्टर, इस क्वेश्चन में आपको जो जो मैंने समरी में यहाँ पे बताया वो सारी चीजें यहाँ पे लिख देनी है। तो एक बार क्वेश्चन मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूं, आंसर आपको खुद से लिखना है। Both Derry and Lamb are physically impaired and lonely. दोनों के दोनों क्या है, फिजिकली इंपेयर्ड है एंड अकेले हैं। It is the responsibility of society to understand and support people with infirmities so that they do not suffer from a sense of alienation. Alienation means क्या होता है, अकेलापन, लोगों से कटा हुआ महसूस करना। Next line is as a responsible citizen write in 120 to 150 words what would you do to bring about a change in the lives of such people. तो अब यहाँ पे ये कहा गया है कि मिस्टर लैम्ब और डेरी हैं वो दोनों अकेले हैं एंड दोनों फिजिकली इंपेयर्ड हैं। ऐसे लोगों के लिए एज अ रिस्पॉन्सिबल सिटीजन हमें कुछ ऐसी चीजें करनी चाहिए जिससे कि इन्हें अकेलापन महसूस ना हो। तो आप इनके लिए क्या कर सकते हैं, ये आपको 120 टू 150 वर्ड्स में लिखना है। तो ये क्वेश्चन भी आपके लिए होमवर्क है एंड कुछ पॉइंट्स आप कमेंट में जरूर लिखिए कि क्या-क्या चीजें इनके लिए करी जा सकती है एंड वो कमेंट्स में जरूर पढ़ूंगा। अगर इस स्टोरी से रिलेटेड कुछ आपके मन में डाउट है, समरी से रिलेटेड, तो वो भी आप कमेंट कर सकते हैं। और इस तरीके से जो हमारी स्टोरी है on the face of it वो यहाँ पे कंप्लीट हो जाती है। अब हमारा सिर्फ एक स्टोरी और बचती है एंड देन हमारा इस साल का कोर्स जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। एंड उसके बाद हमें क्या करना है, रैपिड रिविजन्स करने, एग्जाम टाइम में बहुत सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे, एमसीक्यू क्वेश्चंस करेंगे क्योंकि सीबीएसई ने एमसीक्यूज के वेटेज बढ़ा दिए हैं एंड कई सारे स्टेट बोर्ड्स में भी एमसीक्यू क्वेश्चंस आते हैं। Extract based questions, unseen passages, letter writing and writing के सेक्शन, ग्रामर के सेक्शन, सारी चीजें हम एग्जाम टाइम पे करेंगे। अभी हमारा जो मेन मोटिव था कोर्स कंप्लीट होने का वो हमारे नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट हो जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then good bye, thank you, take care, जय हिंद।